अमेरिका और इरान के बीच बढ़ता तनाव अब युद्ध की कगार पर पहुचता जा रहा है। अमेरिकी राष्ट्रपती डोनाल्ड ट्रम्प की धमकी का जवाब देते हुए अब इरान ने कहा है कि अगर अमेरिका ने उसकी तरफ एक भी गोली तागी तो अमेरिका को इसका गंभीर परिणाम भुगतना पड़ेगा इरान ने कहा कि अमेरिका के किसी भी एक्शन से उसके हितों को आग लग जाएगी आपको बता दें कि इससे पहले इरान द्वारा अमेरिका के सर्विलांस ट्रॉन को मार गिराए जाने से खफा राश्ट्र पती ट्रंप ने इरान पर हमले का आदेश दिया था लेकिन अंतिम पुशनों में वहे इससे पीछे हट गई उन्होंने कहा कि मुझे कोई जल्दबाजी नहीं है इसलिए मैंने हमले को 10 मिनट पहले रोक दिया साथ ही टरंप ने कहा था कि इरान पर हमने सैनने कारवाई इसलिए नहीं की क्योंकि इसमें डेड़ सो आम नागरिक मारे जाते साथ ही आपको बता दें कि इरान ने गुरुवार को अमेरिकी सेना के एक ड्रोन को मार गिराया था जिसकी कीमत 13 करोड डॉलर यानी करीब 900 करोड रुपे थी इस मामले में इरान ने दावा किया था कि यह जासूसी ड्रोन उसके वायू शेत्र में उड़ रहा था जबकि अमेरिका का कहना है कि उनका ड्रोन अंतराश्टिय वायू शेत्र में ही था हाला कि यह अभी साफ नहीं है कि हमले को लेकर ट्रंप ने अपना मन बदला या प्रशाशन ने किसी रणनीती के तहत यह बदलाव किया साथ ही यह भी स्पस्ट नहीं है कि क्या हमला आगे भी हो सकता है अगर आप हमारी ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाबकेसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पंजाबकेसरी.com को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि पलपल की खबरों के अपडेट्स आपको मिलते रहें अभी शेक माथुर पंजाबकेसरी दिल्ली झाल यूले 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